सो WordPress website के स्पीड के बारे में तो मैं हमेशा बात करता ही हूँ, मैंने बहुत सारे वीडियोस भी बनाए हैं, plugins, best practices, light speed को कैसे यूज़ करना है, डब्ल्यू पी रॉकेट को कैसे यूज़ करना है। बट आज का वीडियो यहाँ पे थोड़ा डिफरेंट होने वाला है। आज हम लोग टारगेट करेंगे उन यूज़र्स को जिनकी वेबसाइट हैवी है। E commerce website by default ही काफ़ी हैवी हो जाती है, जितने फीचर्स आप लोग डालते हो, फिर कस्टमर का डेटाबेस मेंटेन करना, बहुत सारी चीज़ें बैकग्राउंड में होती रहती है और एक सेकंड का एक्स्ट्रा डिले भी आपको यहाँ पे लॉस की तरफ लेके जा सकता है। इसीलिए ई कॉमर्स स्टोर को या फिर किसी भी हैवी वेबसाइट को जिसमें खूब सारे प्लगइन्स हो उसको कैसे ऑप्टिमाइज़ करना है वो मैं आज आपको बताऊंगा। तो शुरुआत करते हैं बिना किसी डिले के। सबसे पहले यहाँ पर आपको Hosting के लिए साइन अप कर लेना है। इसके लिए हम लोग यहाँ पे जाएंगे Cloudways के ऊपर। आप लोग मेरे नीचे दिए गए लिंक पे जा सकते हो, go dot Kripesh Advani dot com slash Cloudways. And इसके क्या फ़ायदे होंगे? इसके ये फ़ायदे होंगे आपको कि अगर आप लोग इस पे लिंक पे जा करके परचेस करोगे, you need to go here, you need to start free trial, और जब आप लोग इसको ऑथराइज़ करोगे तब आपको मेरी तरफ से यहाँ पे फ्री कोर्स मिलेगा और फ्री थीम भी मिल जाएगी। तो और आप लोग मेरा Coupon Code भी यूज़ कर सकते हो KRIPESH, यहाँ से आपको 20% एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिल जाएगा for next three months. Exactly क्या फ्रीबीज मिलेगी उसके लिए मैं आपको एंड में बताऊंगा। सबसे पहले यहाँ पर हम लोग हमारा सर्वर क्रिएट कर लेते हैं। जैसे ही आपका ये Cloudways पे खुल जाएगा, ये फिलहाल मेरे सर्वर्स हैं, यहाँ पर आपको एम्प्टी दिखेगा। जैसे ही आप लोग यहाँ पे साइन अप कर लोगे, इसके बाद you will need to go add server. अब यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस हैं एंड ट्रस्ट मी, मैंने यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस को ट्राई भी किया है, काफ़ी टाइम से कर रहा हूँ। फिलहाल के लिए मैं एप्लीकेशन के लिए यहाँ पे वू कॉमर्स सेलेक्ट कर लेता हूँ। Name your app WooCom demo, name your server Vultr HF demo. और हम लोग जो सर्वर यूज़ करेंगे वो शायद से आप लोग यहाँ पे समझ ही गए होंगे। We are going to use Vultr high frequency servers. This is the server जो मेरे हिसाब से काफ़ी वैल्यू फॉर मनी है on Cloudways. A W S पे जाओगे, गूगल क्लाउड पे जाओगे, वो बहुत एक्सपेंसिव हो जाएगा। तो अगर आपको वैल्यू फॉर मनी एक हाई स्पीड सर्वर चाहिए तो आपके पास यहाँ पे दो ऑप्शन रहेंगे। डिजिटल ओशन का एक प्रीमियम भी आता है जैसे ये वाला है, बट प्रीमियम से अच्छा जो मुझे अच्छा लगता है वो है वल्चर के high frequency servers. And Cloudways ने रिसेंटली हटा दिए थे, वो पिछले साल नहीं थे, उन्होंने उसको रिमूव कर दिया था। एंड I am happy कि इट इज़ बैक. वल्चर के हाई फ्रीक्वेंसी सर्वर्स आ चुके हैं, वल्चर और लिनोड दोनों आ चुका है यहाँ पर। एंड वल्चर के जो हाई फ्रीक्वेंसी सर्वर्स है, it is the best that you can go for. और यहाँ पर हम लोग वन जी बी का यूज़ करेंगे अभी फ़िलहाल। और जो भी आपके सर्वर लोकेशंस भी यहाँ पे काफ़ी है, इंडिया के लिए भी आपको मिल जाएंगे, एशिया में सिंगापुर है, मुंबई है, एंड यूएस में भी काफ़ी सारे सर्वर्स यहाँ पर अवेलेबल हैं। तो अभी के लिए फ़िलहाल यहाँ पर हम लोग सेलेक्ट कर लेंगे यूएस से न्यूयॉर्क। एंड इसकी मंथली कॉस्टिंग रहेगी आपकी डॉलर सिक्सटीन, जिस पे आपको यहाँ पर ट्वेंटी परसेंट ऑफ मिल जाएगा if you go through my link. And I will click launch now. अभी ये मेरा सर्वर और वर्डप्रेस एप्लीकेशन बना देगा इन अंडर फिफ्टीन मिनट्स। अब हमारा यहाँ पे सर्वर ये बन चुका है, Vultr high frequency demo. I will go here, application install, ये वाला हमें दिख जाएगा वूकॉम डेमो। अब इसको एक्सेस कैसे करना है वो यहाँ पर आपको मिल जाएगा, एक्सेस डिटेल, एडमिन पैनल। और अगर आप लोग पहली बार ये यूज़ कर रहे हो तो इसका ट्रेनिंग प्रोग्राम है कि Cloudways को अच्छे से कैसे यूज़ करना है, कैसे डोमेन को पॉइंट करना है, बैकअप्स, एस एस एल, ईमेल्स, सब कुछ मैंने बताया उस ट्रेनिंग प्रोग्राम में। हिंदी videos है वो आपको फ्री में अगेन मिल जाएंगे और उसके लिए आपको अगेन मेरे लिंक के थ्रू परचेज करना पड़ेगा अगर आप लोग Cloudways पहली बार यूज़ कर रहे हो तो। एडमिन पैनल ये रहा हमारा, I will go here and then ये रहा इसका email, enter the email here and then ये रहा हमारा पासवर्ड, मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, I will paste it here. अरे remember log in. So this is our WordPress website right now. You can access your post by here. यहाँ से सारी आपकी पोस्ट वगैरह you can create कर सकते हो। वो कॉमर्स इसमें ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है। अब यहाँ पर मैं नेक्स्ट स्टेप जो ये करूँगा वो ये करूँगा कि एक रीहब करके एक थीम है, this one, ये काफ़ी हैवी थीम है, इसमें बहुत सारे फीचर्स हैं and this is the theme that we are going to use. ये वाली हम लोग थीम का यूज़ करेंगे और इसमें ये वाला डेमो टेम्पलेट मैं इसमें इंस्टॉल कर दूंगा, ये पूरा डेटा मैं इंस्टॉल कर दूंगा। इसमें काफ़ी सारे फीचर्स हैं, काफ़ी इमेज हैवी है, फीचर हैवी है, I can add to compare as well. तो पूरी एकदम फीचर रिच है ये, it is not a simple theme. तो मैं इसको यहाँ पे क्विकली इंस्टॉल करता हूँ अपनी WordPress website के ऊपर। सो, जब मैं लास्ट video बना रहा था तब पावर कट हो गया था, but fortunately we are back now. And in the meantime I have installed the website here. हमने हमारे यहाँ पे थीम को इंस्टॉल कर दिया है, रीहब की थीम है, ये पूरा यहाँ पर इंस्टॉल्ड हो गया है। This is our U R L and what we will do right now is, अभी यहाँ पे सारी डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स है, मैंने कुछ भी कैशे को फाइन ट्यून नहीं किया है। एक बार हम लोग यहाँ पर इसका पेज स्पीड टेस्ट रन करके देखते हैं। सो, अभी यहाँ पर जो इसका स्कोर आ रहा है that is 57 and mind my words, ये काफ़ी हैवी लोडेड थीम है, यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें चल रही है बैकग्राउंड में, बहुत सारे फीचर्स हैं। उसके बाद भी ये जो स्कोर है it is decent. इसको अभी हम लोग यहाँ पर और इम्प्रूव करेंगे। For that we will go here, dashboard पे यहाँ पर आपको ब्रीज दिखेगा ऊपर, ब्रीज की सेटिंग्स पे जाएंगे। बाय डिफ़ॉल्ट जो सेटिंग्स थी उसको यहाँ पे थोड़ा सा हम लोग फाइन ट्यून करने की कोशिश करेंगे। We will click on lazy load images, इसमें I frame, video lazy load, we can enable this and we can also enable this if you want to save changes. File optimization में HTML minify, CSS minify, इससे जो आपकी, अ, HTML और CSS का साइज़ है वो कम हो जाएगा। We can also include combine CSS, but, uh, Cloudways Vultr high frequency servers में आपको यूजुअली इसकी ज़रूरत नहीं रहेगी। ये हम लोग बाद में फिर से वापस चेक करके देखेंगे एक बार। JS minify, yes, and combine JS के बदले we will go down and we will select delay all JavaScript. इसको हम लोग यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। Now mark my words, ये आपकी वेबसाइट को ब्रेक भी कर सकता है। सो इन केस अगर आपकी वेबसाइट इसके बाद लोड नहीं हो रही हो तो ये JS वाले जितने ऑप्शन है इसको ऑफ कर देना। ज़्यादातर वेबसाइट इसी, अ, सेटिंग्स की वजह से ब्रेक होती है। तो JS में यहाँ पर हम लोग ये दो ऑप्शन ऑन कर देंगे and then we'll click save changes.
प्रीलोड पे ऑटोमेटिकली है, preload links that is good. Advance options change करने की रिक्वायरमेंट नहीं है अभी हमें। अगर आप लोग एनालिटिक्स वगैरह यूज़ कर रहे हो तो you can use the online local files here, but अभी फ़िलहाल हम लोग यूज़ नहीं कर रहे हैं उसको, और बाकी मेजर यहाँ पे कुछ रिक्वायरमेंट नहीं रहेगी। तो अभी मैं वापस यहाँ पे जाऊँगा, I click Breeze, purge all cache, ठीक है, ये हमारी वेबसाइट है। I go back here. एक दो बार हम लोग यहाँ पर इसको रिफ्रेश कर लेते हैं जस्ट टू मेक श्योर कि यहाँ पे इसका कैशे क्लीन हो गया है और नया कैशे बन गया है। इसके बाद I go here, I click analyse again. So अभी यहाँ पर जो इसका स्पीड स्कोर हो गया है दैट इज़ 75। नीचे आते हैं, समझते हैं कि क्या यहाँ पे प्रॉब्लम जा रही है। अब देखोगे ना, जो ये मोस्टली प्रॉब्लम जा रही है ये जा रही है इमेज के थ्रू। तो अब यहाँ पर इमेज ऑप्टिमाइजेशन के लिए मैं एक और यहाँ पर आपको फ्री प्लगइन बताता हूँ। पेड में भी देखो बहुत सारे ऑप्शन है, if you can afford W P Rocket बढ़िया ऑप्शन है, गो फॉर दैट वन. लेकिन अगर फ्री में चाहिए तो ब्रीज अच्छा है। इसके बाद I will go up plugins. ये ब्रीज आपको सिर्फ Cloudways के साथ ही मिलेगा। And plugins, add new plugin, I will search E triple W, ये मिल जाएगा। Will click install now, activate. Now we will go to the settings of this plugin. इसके बाद यहाँ पे आपको कुछ स्टार्टर पॉइंट्स दे देगा, बट I will suggest कि यहाँ पर हम लोग क्लिक करें। I will know what I am doing because मैं आपको यहाँ पे सिखाऊंगा कि आपको एग्जैक्टली क्या चीज़ करनी है। सबसे पहले हम लोग इसके ये ल्यूडिक्रस मोड पे चले जाएंगे। यहाँ पर आपको सारे एडवांस ऑप्शंस मिल जाएंगे। अभी के लिए फ़िलहाल हम लोग यहाँ पर इसकी ए पी आई की इसका यूज़ नहीं करेंगे। इसके बाद यहाँ पर हम लोग नीचे आ जाएंगे, ये तीन ऑप्शंस को सिलेक्ट कर लेंगे। वेब पी कन्वर्जन चाहिए हमें, लेजी लोड चाहिए हमें, and we require adding missing, ये भी एक requires lazy load. Lazy load मैंने ऑन कर दिया है, फिर भी नहीं हो रहा है। इन दोनों को will tick this these two options as well. So ये सारे ऑप्शंस इनेबल करने के बाद अब ये ऐड मिसिंग डायमेंशन का ऑप्शन भी आ चुका है। Will click this as well, save changes. अब ये सारी सेटिंग्स सेव करने के बाद will go here, click on optimize local images and start optimizing. Okay, let's go and we will wait जब तक ये पूरा ऑप्टिमाइजेशन इसका कंप्लीट हो जाए, फिर हम लोग यहाँ पर फिर से स्पीड टेस्ट रन करके देखेंगे। सो, ये वेबसाइट है, हमने लास्ट टाइम इस प्रोडक्ट पर टेस्ट किया था। अभी हम लोग यहाँ पे प्रोडक्ट चेंज कर देते हैं ताकि नया कैशे मिल पाए यहाँ पे पेज स्पीड प्लगइन को। तो आई विल क्लिक हियर, ये रहा, I will enter the U R L, analyse. तो अभी भी यहाँ पे 75 बता रहा है। तो if I go down here and जो मेन चीज़ आपको दिखेगी वो एक तो ये रहेगा। तो यहाँ पे मैं कंबाइन सी एस एस का ऑप्शन ऑन कर दूंगा एंड प्रॉपरली साइज इमेजेस में एक दो इमेजेस है जो अभी तक यहाँ पर प्रॉपरली ऑप्टिमाइज नहीं हुई है। आई होप ये विद टाइम वो ऑटोमेटिकली कर लेगा। और अगेन यहाँ पे कुछ इमेजेस है जो इसने वेब पी में कन्वर्ट नहीं करी है, तो कभी कभार ऐसा होता है उसको थोड़ा टाइम लगता है कुछ इमेजेस को कन्वर्ट करने के लिए। तो हम लोग वापस यहाँ पे जाएंगे फाइल ऑप्टिमाइजेशन पर, सी एस एस मिनीफाई में कंबाइन सी एस एस इसको ऑन कर देते हैं।
एंड बेसिक ऑप्शंस पे मैं चला जाता हूँ और यहाँ पे लेज़ी लोड इमेजेस को मैं ऑफ कर देता हूँ क्योंकि I am lazy loading images through the plugin. So combine C S S के बाद जब हमने वापस से स्पीड टेस्ट किया, so this is the result that we are getting, which is really good. 89 for an e commerce website without any paid optimization tool is really good. अब यहाँ पर हम लोग इसका एक और स्पीड टेस्ट भी कर लेते हैं, website speed test New York. So ये रहे results, time is decent, size देखो इसका कितना कम हो चुका है एंड बाकी भी सारे टेस्ट ये पास कर ही रहा है। तो एक फुल्ली लोडेड website को अच्छे से कैसे आपको उसको ऑप्टिमाइज़ करना है, कौन से सर्वर का यूज़ करना है, कौन से प्लगइन्स का आप लोग यूज़ कर सकते हो, सब कुछ मैंने बता दिया है। And if you go and use my link Cloudways, अगर आपको परचेस करनी है तो मेरा नीचे दिया गया लिंक है, अगर उससे परचेस करोगे तो I have some free goodies for you. पहले तो मेरे ट्रेनिंग प्रोग्राम से Free Courses हैं यहाँ पर कि Cloudways को कैसे यूज़ करना है, कैसे ईमेल्स को सेटअप करना है, कैसे सी डी एन वगैरह, बैकअप, रिस्टोर, WordPress setup, सब कुछ मैंने इसमें वीडियो ट्यूटोरियल्स आपको मिल जाएंगे फॉर फ्री। और एक मेरा लाइटनिंग ब्लॉग्स का भी कोर्स है जहाँ पर मैंने बताया है कि कैसे आपको अपना ब्लॉग को सेटअप करना है, ये भी आपको फॉर फ्री मिल जाएगा। So that is number two. Number three, अगर आप लोग इस वीडियो के थ्रू परचेस करोगे तो एक मैं आपको प्रीमियम थीम भी फॉर फ्री दे दूंगा एंड वो उसका लाइसेंस एक ईयर के लिए वैलिड रहेगा। अगर आपको ये तीनों चीज़ें फ्री में चाहिए तो आपको Cloudways मेरे नीचे दिए गए लिंक से जाके ख़रीदना है। और जब आप उसको ऑथराइज़ करो, जैसे ही पहली परचेज़ करो, पहला क्रेडिट कार्ड से अपनी पेमेंट करो, तो you will need to send me the authorise date and time और उस पर सब्जेक्ट लाइन डाल देना फ्री कोर्स प्लस थीम, तो ये सारी चीज़ें आपको फ्री में मिल जाएगी। सो I hope यहाँ पर आपको कुछ अच्छा वैल्यूएबल सीखने को मिला होगा। अगर मिला हो तो do let me know in the comment section below and I will see you guys in the next one. Good bye.